स्वास्थ्य विभाग अब कर्मियों पर नकेल कसने की तैयारी में जुट गया है। राज्य के सरकारी अस्पतालों में काम करने वाले चिकित्सक से लेकर सफाई कर्मियों पर शिकंजा कसने की तैयारी चल रही है। स्वास्थ्य विभाग ने हर महीने स्वास्थ्य कर्मियों का ड्यूटी चार्ट मुख्यालय में मांगा है। चार्ट की जांच पड़ताल के बाद जो कर्मचारी अनुपस्थित होंगे उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अस्पतालों में आने वाले मरीजों को और बेहतर सुविधा देने के लिए कर्मियों की हाजिरी जांच करने का निर्णय लिया गया है। बीते दिनों उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री Tejashwi Yadav प्रसाद की अध्यक्षता में मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य, अधीक्षक, सिविल सर्जन और जिला कार्यक्रम प्रबंधकों की बैठक हुई थी। मुजफ्फरपुर मेडिकल कॉलेज का औचक निरीक्षण कर चुके उप मुख्यमंत्री ने मुजफ्फरपुर मेडिकल कॉलेज में उपलब्ध सुविधाओं का शत प्रतिशत उपयोग नहीं होने पर नाराजगी जताई थी। उस बैठक में तय हुआ था कि अस्पतालों में काम करने वाले doctor, nurse, para medical staff, outsourcing पर काम करने वाले सफाई कर्मी, गार्ड सभी की ड्यूटी की जांच की जाएगी। बायोमेट्रिक हाजिरी अनिवार्य किया जाएगा। साथ ही हर महीने का ड्यूटी चार्ट मुख्यालय मंगाया जाएगा और फिर उसकी जांच पड़ताल भी की जाएगी। बता दें कि मुख्यालय के अधिकारी विशेषकर मेडिकल कॉलेज और सदर अस्पताल के स्वास्थ्य कर्मियों की ड्यूटी चार्ट की समीक्षा करेंगे। अगर ड्यूटी लगाने में अस्पताल प्रबंधन की ओर से मनमानी की गई या रोस्टर में अनियमितता बरती गई तो ऐसे लोगों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। विभाग ने साफ किया है कि सदर अस्पताल हो या मेडिकल कॉलेज, अस्पताल में आने वाले मरीजों को बेहतर इलाज की सुविधा मिलनी चाहिए। विभाग ने कहा है कि अस्पतालों में भीड़ होना कोई नई बात नहीं है। यह भी सच है कि स्वास्थ्य कर्मियों पर काम का दबाव अधिक है, लेकिन कोई अस्पताल में आता है तो यह सोच कर आता है कि उसका उपचार सही तरीके से हो जाएगा। ऐसे में सभी स्वास्थ्य कर्मियों का दायित्व है कि वो बेहतर सुविधा उपलब्ध कराएं। बता दें कि विभाग ने अस्पताल में साफ सफाई का पूरा ख्याल रखने और 24 घंटे दवाओं की उपलब्धता बनाए रखने को कहा है। अस्पताल में डॉक्टरों और पारा मेडिकल स्टाफ की उपलब्धता हर हाल में हो। अस्पताल में जो भी उपकरण लगे हैं उसे चलाने वाले तकनीकी कर्मी हो। मेडिकल कॉलेज में may I help you counter बनाने को भी कहा गया है। तो बता दें कि चिकित्सक से लेकर सफाई कर्मी तक के काम पर अब विभाग की नजर रहेगी। हर रोज की उपस्थिति का हिसाब किताब लिया जाएगा। विभाग ने अप्रैल की हाजिरी जांच करने का निर्णय भी ले लिया है। वहीं मुख्यालय स्तर पर इन हाजिरियों की समीक्षा कराई जाएगी, ये विभाग ने फैसला लिया है। तो अब जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि स्वास्थ्य मंत्री Tejashwi Yadav ने जिस तरीके से मुजफ्फरपुर मेडिकल कॉलेज का औचक निरीक्षण किया और जिस तरीके से शत प्रतिशत जो तमाम वहां पे सुविधाएं हैं उपलब्ध, उसका उपयोग नहीं किया गया, उसको लेकर नाराजगी भी जताई। उसके बाद बैठक कर ये फैसला अब लिया गया है विभाग की तरफ से कि कर्मियों पर नकेल कसा जाएगा। जो कर्मी अनुपस्थित होंगे उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। साथ ही जो अस्पताल प्रबंधन है, अगर उनकी ओर से कोई मनमानी की गई, कोई अनियमितता पाई गई तो उन पर भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी।